अलो फ्रेंग्स आज मैं बना रही हूं मेक्सिकन नाचोस देखे इसकी रेसिपी अगर आपको मेरा वीडियो और मेरी रेसिपीज पसंद आती हो तो शेर और लाइक कीजिए मैंने एक परात ली है इसमें मैंने ये वाले तिन चमच पीली मकई का आठा लिया है और तिन चमचे ये मेंदे का आठा लिया है इसमें साथ के अनुसार नमक डालना है एक छोटी स्पून मैंने रेड चिली पावड़ा रेड पेपरिका लिया है इसको अच्छी तरह से मिक्स करना है ताकि नमक डालने पेपरिका सब अच्छे से मिक्स हो जाए अब इसमें हम तिन चमच पील डालेंगे अच्छी तरह से मिक्स करना है यह देखी अच्छी तरह से सारा मिक्स हो गया है अब इसमें हम यह गुल गुला पानी लिया है मैंने इसमें हम थोड़ा थोड़ा डालके रोटी जैसा आटा बनाएंगे जरूरत के इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालते जाना है और आटा गुलना है यह देखिए हमारा आटा अच्छी तरह से गुन गया है यह हमारा आटा अच्छी तरह से गुन गया है यह जो मैंने आटा का चम्मच लिया था बड़ा वह मैंने 4-4.5 चम्मच पानी डाला है इसमें अब इसमें हम थोड़ा तेल लगाके आटा को अच्छी तरह से इसमें कोट कर लेंगे तेल अब इसके हम छोटे-छोटे पेड़े बनाएंगे देखें ऐसे छोटे-छोटे हम सारे पेड़े बनाएंगे अब इसके हम आटा हमको रोटी जैसा सॉफ्ट कुजना है सारे पेड़े बना लेंगे इस तरह से सारे आटे के यह देखें हमने सारे छोटे-छोटे गोले बना लिये हैं अब इसकी हम पतली-पतली रोटिया बेलेंगे इसको अच्छी तरह से मसल के हाथ में थोड़ा फ्लेट करेंगे ऐसे फिर सुखा हाटा में लेके हम इसकी पतली-पतली रोटी बनाएंगे जरूरत लगे तो दो बार आप आटा ले सकते हैं सुखा यह देखें ऐसी पतली-पतली हमको रोटी बनानी है अब इस तवे पे यह मेरा तवा गरम हो गया है अब इस तवे पे में यह रोटी डालूंगी और इसको कच्चा पक्का ही सेखना है फूरा नहीं सेखना है दोनों तरफ दीमी आज पे कच्चा पक्का सेखना है देखिए छोटे-छोटे बबल सा आए फिर बाद में इसको पल्टाना है और दूसरी तरफ से ऐसा ही बबल आने तक कच्चा पक्का सेखना है यह देखिए हमारी कच्ची पक्की रोटी तयार हो गई है इसको सारी में रखके दूसरी सारी रोटी बना लेंगे यह देखिए मैंने सारी रोटी पतली-पतली बेल के कच्ची पक्की पका ली है अब इसको हम कट करेंगे खीता-कटर की सहायचा से पहले रोटी को लेना है और इसको आधे में कट करना है फिर इसको दूसरे आधे में ऐसे कट करना है फिर जो यह बाग है इसमें आधा कट लगाना है फिर इसके यह बाग में आधा कट लगाना है इस तरह से सारी रोटियां कट कर लेनी है यह मैंने तिल करम रख दिया था यह मैंने सारी रोटियां कट कर ली है अब इसको हम फ्राइ करेंगे लाइट ब्राउन हो जाए तक तक थोड़ा फ्राइ करना है यह आपको थोड़ा जल्दी करना पड़ेगा वरना यह सारे नाचोर जल जाएंगे फिर इसको कलता देना है ऐसे बीच बीच में पल्टाते रहना है तक जोनों तरफ से अच्छी तरह से यह नाचोर फ्राइब हो जाए यह देखिए कुरकुरी आवाज आनी शुरू हो गई है अभी हमारा नाचोर फ्राइब करके तयार है अब इसको हम एक बड़ी प्लेट में निकल लेंगे इस तरह से हम सारे नाचोर फ्राइब कर लेंगे तयार हो गए हमारे नाचोर यह बच्चे बड़े सबको बहुत पसंद आती है इसके साथ सालसा सोस और चीज सोस बहुत ही अच्छा जाता है मेरी अगली रेसिपी में यह दिखाऊंगी मैं कर दो कर दो